फंक्शन थर्ड है एफ थ्री। एफ थ्री में देखिए सबसे पहले क्या लिखा हुआ है कि मान लीजिए आप जो है किसी भी फाइल या फोल्डर पे काम कर रहे हैं। ये देखिए मैंने यहाँ पे, यहाँ पे ये हमारा कहलाता है एड्रेस बार, ठीक है, जहाँ पे मैं लाइब्रेरी में पिक्चर्स नाम का फोल्डर उसे मैं काम कर रहा हूँ। अब उस पिक्चर के अंदर मुझे मान लीजिए मेरे पास वहाँ पे बहुत सारे, मान लीजिए लगभग हंड्रेड या थाउजेंड पिक्चर हैं, उसमें से किसी स्पेसिफिक पिक्चर को मुझे ढूंढना है, तो मैं क्या करूँगा यहाँ पे देखिए कंट्रोल प्लस एफ का जो काम रहता है, मैंने कहा कंट्रोल प्लस एफ फाइंड करने के लिए, तो आप जो है कंट्रोल प्लस एफ करके, या अगर आपको ऐसा नहीं करना है तो आप क्या कर दीजिए एफ थ्री दबा दीजिए, जिससे आपका जो कर्सर है वो यहाँ पे, ये वाला हमारा क्या कहलाता है, ये सर्च वाला एरिया है, तो मेरा जो सर्च वाला जो ऑप्शन रहता है वो एक्टिव हो जाता है, ठीक है। उसी प्रकार ये तो हो गया हम किसी विंडो में फाइल फोल्डर पे बात कर रहे हैं। उसी प्रकार मान लीजिए आप किसी वेब ब्राउज़र पे हैं, देखिए ये मेरा वेब ब्राउज़र पे है, मैं वेब ब्राउज़र पे किसी भी वेबसाइट पे काम कर रहा हूँ, उस वेबसाइट में मुझे किसी पर्टिकुलर एक Word को ढूंढना है, या कैरेक्टर को, Word को या सेंटेंस को, तो मैं जैसे ही एफ थ्री करूँगा, या जो मैंने कहा अभी कंट्रोल प्लस एफ का जो शॉर्टकट की है उसी के लिए हम लोग एफ थ्री का भी यूज़ करते हैं। तो यहाँ पे देखिए सर्च बॉक्स आपका दिखाई देने लगेगा, वहाँ पे जो भी चीज़ ढूंढेंगे वो आपके पूरे पेज में ढूंढेगा, और यहाँ पे जहाँ पे भी ढूंढेगा वहाँ पे, और यहाँ पे दिखाई देता है उसका नंबर कि आप जो Word ढूंढ रहे हैं वो कितने बार वो लिखा गया है, ठीक है क्या। जैसे यहाँ पे जीरो बटे जीरो लिखा मतलब उसको नहीं मिला है। यदि टोटल उसमें जो चीज़ आप ढूंढ रहे हैं, मान लीजिए हेलो ढूंढ रहे हो और वो दस हेलो है, तो आप वर्तमान में कौन से नंबर पे हेलो पे हैं, जैसे पहला में है तो वन अपॉइंट टेन, ये दूसरे नंबर पे हेलो में है तो टू अपॉइंट टेन, ऐसा। उम्मीद है समझ में आया होगा। नेक्स्ट देखते हैं एफ थ्री का ही कि आप यदि एम एस डॉस में, एम एस डॉस मतलब, डॉस मतलब disk operating system, disk operating system में आप यदि कमांड प्रॉम्प्ट में काम कर रहे हैं, सी एम डी कमांड प्रॉम्प्ट पे काम कर रहे हैं, तो वहाँ पे मान लीजिए आपने अभी जैसे कहा मैंने, आपने टाइम कमांड पे ऐसे टाइम लिखा और इंटर दब-, दबाया, तो जो कम-, टाइम कमांड है वो क्या करता है, हमारा सिस्टम का टाइम दिखाता है। जैसे मान लीजिए अभी ग्यारह बज के बारह मिनट या तेरह सेकंड हुआ है, ठीक है, आपने इंटर दबाया, ये प्रेस हो गया। अब जैसे ही आप अभी यहाँ आ गए, फिर से आप नया कमांड को लिखना चाहते हैं, तो मान लीजिए आपको इसी कमांड को फिर से दोहराना है, तो आप क्या करिए, फिर से आप टाइम मत लिखिए, आप क्या कर दीजिए एफ थ्री दबा दीजिए। तो एफ थ्री दबाने से फिर से यहाँ पे टाइम लिखा हुआ मिल जाएगा। मतलब जो भी आप कमांड लास्ट में किए थे उसी को दोहराने के लिए, रिपीट करने के लिए हम क्या करते हैं, एम एस डॉस में एफ थ्री शॉर्टकट का प्रयोग करते हैं। नेक्स्ट है शिफ्ट के साथ एफ थ्री। यदि आप माइक्रोसॉफ्ट Word पे काम कर रहे हैं, ठीक है, मान लीजिए माइक्रोसॉफ्ट Word में आपने ऐसा हेलो लिखा हुआ है, समझिएगा। अब मुझे क्या करना है, इसका जो सेंटेंस केस होता है हमारा उस पर चेंज करना है। जैसे आप इसको सेलेक्ट कर लीजिए और एक बार आप क्या करिए, शिफ्ट प्लस एफ थ्री दबाइए, तो एक बार क्या हो जाएगा, सभी के सभी कैपिटल में लिखा जाएगा। कैपिटल में H double H E double L O, पूरा पूरा कैपिटल में। एक बार फिर से शिफ्ट प्लस एफ थ्री दबाइए तो सभी के सभी लोअर में हो जाएगा। फिर से शिफ्ट प्लस एफ थ्री दबाइए तो कैपिटलाइज ईच Word हो जाएगा। मतलब यदि कोई Word को आप सेलेक्ट करके जैसे एफ थ्री को दबाते जाएंगे वैसे वैसे ही सभी के सभी उसका जो कैरेक्टर है वो अपर केस में, लोअर केस में या कैपिटलाइज ईच Word, ईच Word में चेंज हो जाता है।
ठीक है, नेक्स्ट है हमारा, यदि मैं विंडो प्लस एफ थ्री करूँ, window button plus F three दबाऊँ तो एम एस आउटलुक है। जैसे आप देखेंगे माइक्रोसॉफ्ट जो ऑफिस है वो एक सिंगल सॉफ्टवेयर नहीं है, बहुत सारे सॉफ्टवेयर का कलेक्शन है। Word है, Excel है, PowerPoint है, ठीक है, वैसे एक आउटलुक भी है। तो आउटलुक जो एम एस आउटलुक है उसमें यदि आप एडवांस फाइंड नाम का एक ऑप्शन रहता है, एडवांस फाइंड, आप यदि एडवांस फाइंड करना चाहते हैं तो आप क्या करिए, विंडो प्लस एफ थ्री दबा दीजिए, आपका जो है एडवांस फाइंड जो है आपका एक्टिव हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, इसी तरीके से यदि आप मान लीजिए माइक्रोसॉफ्ट Word में काम कर रहे हैं और आपको क्या करना है, देखिए कट टू द स्पाइक, बहुत इंपॉर्टेंट शॉर्टकट की है, ध्यान से देखिएगा, काफ़ी महत्वपूर्ण है ये। एग्जाम्पल से समझते हैं। ये देखिए मैंने यहाँ पे आ, एक पैराग्राफ लिखा हुआ है जिसमें पहले लाइन में हेलो क्लास लिखा हुआ है, तो सेकंड में हाउ आर यू और थर्ड में लिखा हुआ आई होप ऑल वेल लिखा हुआ है। कट में क्या होता है आपको पता है, आप जिस पर्टिकुलर Word, सेंटेंस या पैराग्राफ को सेलेक्ट करते हैं वो कट हो जाता है। बट मुझे ये तीनों लाइन से तीन अलग अलग Word को मुझे कट करना है और तीनों को मुझे एक साथ एक ही जगह पे पेस्ट करना है। कैसे होगा देखिए, सबसे पहले पहले लाइन पे जाइए और मैंने यहाँ से क्या कर लिया, क्लास को सेलेक्ट किया, फिर मैंने कंट्रोल प्लस एफ थ्री दबाया। सेकेंड लाइन में गया, सेकेंड लाइन में गया, मैंने आर को सेलेक्ट किया, फिर से कंट्रोल प्लस एफ थ्री दबाया। मैं थर्ड लाइन में गया, होप को सेलेक्ट किया, मैंने फिर से कंट्रोल प्लस एफ थ्री दबाया। अब क्या होगा, तीनों के तीनों Word जिसको जिसको मैंने सेलेक्ट किया है, यहाँ से क्लास, यहाँ से आर और यहाँ से होप, दिख रहा है क्या आप लोगों को? ठीक, जैसे ही मैं क्या करूँगा, कंट्रोल प्लस एफ थ्री दबाते जाऊँगा, मेरा वो जो सेंटेंस है एक एक करके वहाँ से कट होते जाएगा। फिर जैसे ही मुझे जो स्पाइक पे मैंने कट किया है उनको पेस्ट करना है, तो मैं क्या करूँगा, control plus shift plus F three, देखिए मैंने इसको क्या कर दिया, यहाँ पे कर्सर को लेके गया और जैसे ही control plus shift plus F three किया, तीनों के तीनों एक साथ यहाँ पे पेस्ट हो गया। ये देखिए पहले ऐसा लिखा हुआ था, मैंने एक एक करके कंट्रोल प्लस एफ थ्री करते गया, एक एक आपका Word गायब होते गया, और जैसे ही मैंने control plus shift plus F three किया, जो भी स्पाइक मैंने कट किया था वो एक साथ यहाँ पे पेस्ट हो गया। ठीक है।